प्रशाद बनाने जा रहे हैं रस बरली बहुत टेस्टी बनता है और ये फेमस है तो ओडिसा का ये फेमस प्रशाद है जगनाजी का यदि ये रेस्पी अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और हमारे वीडियोज को अधिक सदिक माता है तो चलिए इसे बना लेते हैं इसे बनाने के लिए हमने एक लीटर दूद गैस पर चड़ा दिया है और इसकी हम रबडी बनाएंगे रबडी बहुत गाड़ी नहीं बनेगी जब दूद बॉयल होने लगए तब हम इसमें केसर डाल देंगे केसर का फ्लेवर इसमें बहुत दूद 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 दिया है थोड़ी देर में इसका कलर इसमें अच्छी तरीके से आ जाएगा और फिर हम इसे अच्छे से गाढ़ा करेंगे उसके बाद फिर इलाचि बॉर्डर डालेंगे जब गैस बंद करेंगे तो देखिए केसर कलर छोड़ने लगा है हम इसमें चीनी डाल देंगे 2 टेबल इसमें चीनी डाला है और मिठ़ा आप अपने टेस्ट कामशार कम ज्यादा कर सकते हैं तो देखिए इसमें कलर अच्छे से आ गया है केसर का और अब हम इसमें इलाची पाउडर डाल देंगे और गैस को बंद कर देंगे इतना ही अब हम इसमें इलाची पौडर डाल देंगे, हाफ इस्पून हमने इलाची पौडर डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया और इसे हम उतार देंगे और आप बना लेंगे रसबली, रसबली बनाने के लिए हमने एक बोल लिया है ग्रेट किया हुआ पनीर, आप चा चैनल में हम एकको बना सकते हैं और स्गो guaranteed करके और दो न्हीं नरी डाला दाल करatar का पर ना की सब्सक्राइब क्यूशन ग्रीड में शबाक दालने के देऊ रहा है हैं तहहां तो इतना इते पमें से घ्र डीव पोरैंगे तो ये देखिए गी चोड़ने लगा है और अब काफी अच्छे से बंद गया है थोड़ी तरी से हमें और मसल ना है जितने अच्छे से आप इसे मसल के त्यार करेंगे उतना चाप का फूल के रसबली त्यार होगा ये देखिए काफी अच्छे से डो हमारा त्यार हो रहा है कि इसको में इस तरह से रब़ करके अच्छह से तियार कर लेंगे बाहत ही यह अवी अच्छह से मसल लिये हमने बिल्कुल डोके मिला दिया ताकि फ्लेवर है और अब हम इसे अच्छे से मेक्स करेंगे और इसके छोटी चोटी पेड़े बना लेंगे उससे हम रसबली बनाएंगे जितना स्मूथ डो आपका त्यार हो का उतना ही स्मूथ आपका रसबली बनेगा तो इतनी में हमारा पांच रसबली बनके मतलब का त्यार हो गया है तभ हम सब को गोल कर लेंगे अच्छे से बिल्कुल चिक्ना सा बनाना था daar नहीं तो यह तेल में बिखर जाएगा जब हम घी में इसे सेकेंगे तलेंगे तो यह बिखर जाएगा इसलिए इसको बहुत ही चिकने से बनाना है देखिए विल्कुल साइड साइड बटना चाहिए साइड को भी अच्छे चिकना कर लेंगे तो इस तरह से देखिए कितना ओ अगर रिलीज हो गया है इसका मतलब कि आपका ड्रो तैयार हो गया है यह देखिए इस तरह से हम गूल करकर के सब को रख लेंगे बिल्कुल चिकना बनाएँगे बिल्कुल क्रेक नहीं होना चाहिए कहीं से भी इसका ध्यान दे नहीं तो हमारा घी खराब हो जागा जिसमें ह गी में बना रहे हैं तोreating को रख दिया है गरम ऊहुए तौत की हाँ धाल के देखेंगे we apptah नहीं हमारा ड़ क्यों आप कालें अब तो इस तरह से देखे हमने सारे को धर apprentices इस तरह से सारे को डालेंगे और medium to slow flame पे हमको इसे पकाना है high heat पे बिल्कुल ना पकाना नहीं तो उपर से जल जाएगा और अंदर कच्चा रहा जाएगा slow to medium में पकाएगे धीरी धीरी पकेगा और अंदर तक अच्छे से पक के त्यार हो जाएगा तब इसे हम एक साइड में golden brown हो जाए दूसरे साइड में पलट देंगे तीस तरह से देखिए कम से कम एक साइड अच्छे से हो जाए तभी आप इसे पलटे नहीं तो फूर्ट ने गडर रहेगा तीस तरह से अब अलट पलट के हम इसे golden brown होने तक सेक लेंगे अच्छे से fry करेंगे ताकि ये खाने में tasty लगे ति ये देखिए काफी हट तक ये तयार हो गया है और खूल भी गया है और color भी बहुत अच्छा आ गया है अब निकाल लेंगे इसे ति ये देखिए हमारा ये तल गया है यदि आपके पास गी नहीं हो तो आप इसे oil में भी fry कर सकते हैं अब इसे हम देखिए एक बोल में shift कर देंगे और इसमें हम जो रबडी बनाए है उसे डाल रबडी हलकी गरम होनी चाहिए ताकि अच्छे से सोब कर ले और अब इसे हम डग करके कम से कम 15 मिनिट के लिए रख देंगे अच्छे से सब को डुबा देंगे और 15 मिनिट के बाद फिर हम इसे सर्व करेंगे ताकि अच्छे से फोल जाए तब देखिए हम इसे कुलर में सर्व कर रहे हैं क्योंकि कुलर सुद माना जाता है बहुत टेस्टी लगता है यह एक बार आप जरूर बनाईये यह रजवली बनाये यदि अच्छी बने तो पलीज कमेंट करके जरूर बताइए कैसा बना है तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं तो यह देखिए बहुत इच्छा कलर आया है बहुत इच्छा रजवली बनाया इसे हम पिस्ता सर्व कर लेंगे और उसे तो यदि ये रेस्पी आपको अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और हमारे वीडियो को अधिक सद्धिक मात्रा में सेयर करें साइड में बेल आइकन होता उसे जरूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अफ्लोड करें आप तक पहुंचता रहे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स